Sukma जिले के भेज्जी थाना क्षेत्र में नक्सलियों और डीआरजी जवानों के बीच जबरदस्त मुठभेड़ हुई है और इसके बाद आई एक तस्वीर जिसमें जवान नाचते गाते दिख रहे हैं। दरअसल ये जवान जीत का जश्न मना रहे हैं और बहुत कम ही ऐसी तस्वीरें मुठभेड़ के बाद देखने को मिलती हैं। इस मुठभेड़ में 10 नक्सलियों को जवानों ने ढेर कर दिया है। सर्चिंग के बाद मौके से जवानों ने भारी मात्रा में ऑटोमेटिक हथियार भी बरामद किए हैं, जिसके बाद जवानों का ये वीडियो सामने आया। नक्सलियों को मौत के घाट उतारने के बाद जवान नाचते गाते दिखे। बस्तर आईजी सुंदर राज पी ने बताया कि ओडिशा के रास्ते ये नक्सली दूसरे जगह शिफ्ट होने की प्लानिंग कर रहे थे। नक्सलियों की टीम Chhattisgarh में एंटर करने की कोशिश में थी। बस्तर आईजी ने बताया कि नक्सलियों के मूवमेंट की जानकारी सुरक्षा बलों को मिली। इसके बाद डीआरजी और सीआरपीएफ के जवानों ने नक्सलियों की घेराबंदी शुरू की। इसके बाद जवानों ने टीम ने नक्सलियों को घेर लिया। दोनों ओर से लगातार फायरिंग भी हुई। मुठभेड़ में जवानों ने 10 नक्सलियों को मार गिराया। Chhattisgarh में Sukma के भेज्जी इलाके में नक्सलियों से जवानों की बड़ी मुठभेड़ हुई, जिसमें 10 नक्सली ढेर हो गए। इस मुठभेड़ में 10 नक्सलियों के मारे जाने की पुष्टि एसपी किरण चौहान ने की है। मौके से जवानों ने 3 ऑटोमेटिक हथियारों समेत कई हथियार बरामद किए हैं। आज तड़के सूचना मिलने के बाद डीआरजी की टीम नक्सलियों की घेराबंदी करने के लिए निकली थी। टीम जब पहुंची तो नक्सलियों ने फायरिंग शुरू कर दी। ऐसे में डीआरजी की टीम को जवाबी फायरिंग करनी पड़ी। मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय ने सुरक्षा बलों की इस उपलब्धि पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि उनकी सरकार नक्सलवाद के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति पर कार्य कर रही है। उन्होंने यह भी कहा कि बस्तर में विकास, शांति और नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करना उनकी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। बस्तर में शांति, विकास और प्रगति का दौर लौट आया है। उन्होंने सुरक्षा बलों को उनके अदम्य साहस और समर्पण के लिए बधाई देते हुए कहा कि Chhattisgarh से नक्सलियों का सफाया निश्चित है। Chhattisgarh के बस्तर क्षेत्र में पिछले सप्ताह सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में मारे गए 5 नक्सलियों की पहचान वरिष्ठ कैडर के रूप में की गई है, जिन पर कुल 28 लाख रुपए का इनाम था। पुलिस अधिकारियों ने शनिवार को बताया था कि नारायणपुर कांकेर जिले की सीमा पर अबूझमाड़ इलाके में एक नक्सल विरोधी अभियान के दौरान सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में 2 महिलाओं सहित 5 नक्सलियों को मार गिराया गया। कांकेर जिले के पुलिस अधीक्षक एसपी इंदिरा कल्याण एलिसेला ने बताया कि उनमें से एक महिला कैडर की पहचान वनोजा मिचा कारम के रूप में हुई है। कारम डिविजनल कमेटी की सदस्य थी और उस पर 8 लाख रुपए का इनाम है। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि इस साल अब तक बस्तर संभाग में अलग-अलग मुठभेड़ों में एक सौ सत्तानवे नक्सलियों के शव बरामद किए गए हैं।
बस्तर संभाग में सात जिले कांकेर, कोंडागांव, नारायणपुर, बस्तर, बीजापुर, दंतेवाड़ा और Sukma शामिल हैं। आपको बता दें कि बस्तर आईजी ने बताया कि कोंटा एरिया कमेटी और किस्टाराम एरिया कमेटी के साथ जवानों की मुठभेड़ हुई है। ये नक्सली बटालियन की टुकड़ी थी जो किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थी। फिलहाल घटनास्थल में लगातार जवान सर्चिंग कर रहे हैं। मुठभेड़ में मारे गए नक्सलियों की शिनाख्त अभी भी जारी है। मुठभेड़ में जो नक्सली मारे गए हैं और कौन से कैडर्स के हैं, इसकी फिलहाल अभी जांच की जा रही है। बता दें कि अब तक सुरक्षा बलों ने 200 से अधिक नक्सलियों को मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।